Hello everyone, chapter rational numbers is going on and uh, today we will discuss how can we represent a rational number on number line. For this first of all we take an example. देखिए मैं आपको ऐसे अलग अलग टाइप के four questions four rational numbers number line पे रिप्रेजेंट करके दिखाऊँगा। तो सभी अलग अलग टाइप्स के होंगे। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें करना क्या होगा? हमें एक नंबर लाइन ड्रॉ करनी होगी। ठीक है, बेसिक बता रहा हूँ मैं अभी आपको। हमें एक नंबर लाइन ड्रॉ करनी होगी। In the middle we will mark a point and label it zero okay and if we move to the right side then the rational numbers are positive right side में जो भी रेशनल नंबर्स अब इस साइड में आएँगे राइट साइड में इस, इस तरफ़ इस तरफ़ को जो भी रेशनल नंबर आएँगे वो पॉजिटिव होंगे और इस तरफ़ जो भी रेशनल नंबर जाएँगे वो नेगेटिव होंगे। ओके now अब देखिए जनरली हमें पता है किसी होल नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करना है इंटीजर को कैसे रिप्रेजेंट करना है। We have studied these things now हम रेशनल नंबर को रिप्रेजेंट करेंगे। रेशनल नंबर में इंटीजर्स भी आते हैं होल नंबर्स भी आते हैं तो ये तो पहले से इंक्लूडेड हैं, लेकिन जो रेशियो फॉर्म में लिखे हुए उन रेशनल नंबर्स को हमें नंबर लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करना है। तो स्टूडेंट्स इसके लिए मैं फोर अलग अलग एग्जांपल्स लेता हूँ और वो आपको रिप्रेजेंट करके दिखाता हूँ कि किस तरह से हम नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसी भी नंबर को। तो first of all three upon four को हमें रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन पे। तो पहली कंडीशन तो ये है स्टूडेंट्स कि हमें देखना है कि ये जो हमारा रेशनल नंबर है is it positive और नेगेटिव अगर ये पॉजिटिव है तो ये किधर लाई करेगा? ज़ीरो के राइट साइड में लाई करेगा, इधर लाई करेगा। ठीक है, ये पॉजिटिव है तो ज़ीरो के राइट में लाई करेगा, नेगेटिव है तो ज़ीरो के ज़ीरो के लेफ़्ट में लाई करेगा। तो ये तो पॉजिटिव है तो ज़ीरो के राइट में लाई करेगा। अब दूसरी चीज़ जो इसमें देखने की होती है वो ये है कि हमारा न्यूमरेटर अगर डिनोमिनेटर से स्मॉलर है, छोटा है, if numerator is smaller than denominator, यानी कि हमारा थ्री यहाँ पे फोर से छोटा है, स्मॉलर है, तो जो हमारा ये रेशनल नंबर है ये ज़ीरो और वन इन दो इंटीजर्स के बीच लाई करेगा। ओके, कहाँ कहाँ लाई करेगा? थ्री अपॉइंट फोर कहाँ लाई करेगा? ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगा। तो ज़ीरो और यहाँ पे एक और पॉइंट हम राइट साइड में, क्योंकि राइट साइड में लाई करेगा ये, तो एक पॉइंट और लेबल कर लेते हैं, मार्क, एक पॉइंट और मार्क कर लेते हैं, उसे लेबल कर देते हैं वन। यहाँ पे मैंने एक पॉइंट और ले लिया है वन, ठीक है, इसे लेबल कर दिया मैंने वन। अब थ्री अपॉइंट फोर इन दोनों के बीच लाई करेगा, ठीक है, अब इन दोनों के बीच लाई करेगा थ्री अपॉइंट फोर। वन इधर भी हो सकता है, माइनस इधर जो अगर वन होगा इधर माइनस वन होगा, ओके, क्योंकि इधर नेगेटिव चले, नेगेटिव इंटीजर्स चलते हैं, नेगेटिव रेशनल नंबर्स चलते हैं, ओके। तो स्टूडेंट्स हमारा जो ये रेशनल नंबर लाई करेगा ये ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगा, ओके, ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगा। जैसे कि मैंने बताया, अगर न्यूमरेटर छोटा है, स्मॉलर है डिनोमिनेटर से, तो हमारा जो रैशनल नंबर होगा वो ज़ीरो और वन के बीच में लाई करेगा। ओके, अब ये ज़ीरो और वन के बीच में लाई कर रहा है तो हम क्या काम करेंगे कि जितना हमारा यहाँ पे डिनोमिनेटर है, कितना है डिनोमिनेटर? फोर, ज़ीरो और वन को उतने पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, यानी फोर पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, फोर इक्वल पार्ट्स में। तो वन टू थ्री, ये फोर इक्वल पार्ट्स हो गए। देखिए one part, second part, third part, fourth part, ठीक है। अब जो बीच के पार्ट हैं इन्हें हम कैसे लिख सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा वन अपॉन फोर। जीरो के बाद जो ये पार्ट आएगा ये होगा हमारा वन अपॉन फोर, जो पहला पॉइंट आएगा यहाँ पे। दूसरा पॉइंट जो होगा ये हमारा होगा टू अपॉन फोर, और जो तीसरा पॉइंट होगा ये हमारा होगा थ्री अपॉन फोर। तो हमें थ्री अपॉन फोर को ही रिप्रेजेंट करना था नंबर लाइन पे, तो हमारा ये आ गया three upon four. Okay students, ये ये है हमारा थ्री अपॉन फोर। तो स्टूडेंट्स आप लोग समझ गए किस तरह से हम किसी पॉजिटिव रैशनल नंबर को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं अगर न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा हो। अब एक और पॉजिटिव रैशनल नंबर लेते ले लेते हैं, लेकिन इस बार हम क्या करते हैं कि जो हमारा न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से बड़ा है। Numerator is greater than denominator. In the last question आपने देखा रैशनल नंबर में न्यूमरेटर छोटा था, लेकिन यहाँ तो न्यूमरेटर बड़ा है, ग्रेटर है डिनोमिनेटर से, तो क्या होगा? तो स्टूडेंट्स सेवन अपॉन थ्री हमारे पास है, इसे रिप्रेजेंट करना है हमें नंबर लाइन पे, और यहाँ पे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा है, तो सबसे पहले हम क्या काम करेंगे, इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन आपको पता है किस तरह से कन्वर्ट करते हैं, ये हो जाएगा हमारा two whole one upon three. Okay, अब हमारा जो ये नंबर लाई करेगा, देखिए मैंने मिक्स्ड फ्रैक्शन में से क्यों कन्वर्ट किया, क्योंकि अब हमारा जो ये नंबर लाई करेगा वो लाई करेगा इस नंबर के, इस इंटीजर के और इससे नेक्स्ट आने वाले इंटीजर के बीच। तो ये है हमारा टू और इससे नेक्स्ट क्या आता है थ्री, तो ये नंबर जो है हमारा सेवन अपॉन थ्री कहाँ लाई करेगा, टू और थ्री के बीच लाई करेगा। सो स्टूडेंट्स अब हम इसी के लिए भी, इसके लिए भी क्या करते हैं कि नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। First of all we will draw a number line and we will mark a point in the middle and label it zero. Now we, uh, we shall move to the right side and uh, with some distance we will mark a point and label it 1. Okay, अभी हम पॉजिटिव की बात कर रहे हैं, फिर एक और पॉइंट लेंगे इतनी ही डिस्टेंस पे, जितनी जीरो से वन के बीच की डिस्टेंस है, यूनिट डिस्टेंस है, उतनी डिस्टेंस पे आगे एक और पॉइंट लेंगे टू, और उतनी डिस्टेंस पे ये थोड़ा छोटा छोटी रह गई नंबर लाइन, तो आप स्केल का यूज़ करेंगे तो इसे प्रॉपरली आप लोग बनाइएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये थ्री आ गया। तो मैंने क्या बताया था अभी आपको, ये सेवन अपॉन थ्री हमारा किस किस के बीच में लाई करेगा, टू और थ्री के बीच में लाई करेगा, क्योंकि two whole one upon three है यहाँ पे, तो ये टू और थ्री के बीच में लाई करेगा, यानी कि जो हमारा यहाँ पे होल में लिखा होता है यहाँ पे वो, और इससे जस्ट बाद में आने वाले इंटीजर के बीच में लाई करेगा हमारा ये नंबर। तो टू और थ्री के बीच में लाई करेगा। अब हमें क्या करना है, देखिए जैसे इसमें हमने क्या किया था, इस ज़ीरो और वन को फोर पार्ट्स में डिवाइड किया था, क्योंकि यहाँ पे डिनोमिनेटर फोर था। तो यहाँ पे टू और थ्री को, क्योंकि टू और थ्री के बीच में लाई करेगा तो टू और थ्री को हम थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, यानी कि one two and three, one two and three. तो पहला पार्ट हमारा हो जाएगा ये वन अपॉन थ्री, दूसरा पार्ट हो जाएगा टू अपॉन थ्री, ठीक है, और ये तीसरा पार्ट तो ये हमारा है ही इसमें। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि हमें two whole one upon three देखना था, तो वन अपॉन थ्री ये हुआ ना हमारा, तो यही हमारा होगा two whole one upon three, और we can say seven upon three. Okay students, I hope you have understood कि किस तरह से हम किसी पॉजिटिव रैशनल नंबर को नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करते हैं। अब बात करते हैं हम नेगेटिव रैशनल नंबर की। नेगेटिव रैशनल नंबर में भी इसी तरह से मैं यहाँ पे एक नंबर ले लेता हूँ माइनस थ्री अपॉन फोर। तो यहाँ पे भी स्टूडेंट सबसे पहले हमें देखना है, हमें माइनस छोड़ देना है, माइनस पे अभी ध्यान नहीं देना है। माइनस का मतलब ये हो गया कि हमारा जीरो के लेफ्ट में लाई करेगा, इससे ये क्लियर होगा कि माइनस से कि ये हमारा जीरो के लेफ्ट में लाई करेगा। अब ये किस किस के बीच में लाई करेगा, तो यहाँ पे भी देखिए अगर माइनस हम छोड़ दें, माइनस को ना लें, तो हमारा जो थ्री है, हमारा जो न्यूमरेटर है वो डिनोमिनेटर से छोटा है, ठीक है, थ्री हमारा डिनोमिनेटर से छोटा है यहाँ पे, यानी कि माइनस तो हमारा अलग हो गया, ये हमें थ्री अपॉन फोर से मतलब है, तो थ्री जो है हमारा वो फोर से स्मॉलर है, थ्री हमारा फोर से स्मॉलर है, तो ये नंबर भी हमारा जीरो और इस बार वन के बीच में लाई नहीं करेगा, इस बार क्योंकि नेगेटिव है तो जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेगा। ओके स्टूडेंट्स, किस किस के बीच में लाई करेगा, जीरो और माइनस वन के बीच में। तो इसी नंबर लाइन पे मैं एक माइनस वन भी पॉइंट ले लेता हूँ, ठीक है। अभी माइनस थ्री अपॉन फोर हमें यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है, तो देखिए जीरो और माइनस वन के बीच में लाई करेगा, ये मैं बता चुका हूँ आप लोगों को। अब जीरो और माइनस वन को कितने पार्ट्स में डिवाइड करें, तो जितना ये डिनोमिनेटर है उतने पार्ट्स में हम इसे डिवाइड करेंगे, तो फोर पार्ट्स में, one two three four, equal parts में, ये भी याद रखना आप लोग। अभी फिलहाल मैं स्केल का यूज़ नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, तो इसलिए आप लोगों को स्केल का यूज़ करना है और प्रॉपरली आपको देखना है कि ये इक्वल पार्ट्स हैं कि नहीं है, ठीक है। तो ये हमारा होगा वन अपॉन फोर, ये हमारा होगा टू अपॉन फोर, ये हमारा होगा थ्री अपॉन फोर। तो यही, ये सब नेगेटिव होंगे, minus one upon four, minus two upon four, minus three upon four. तो यही जो हमें रिप्रेजेंट करना था माइनस थ्री अपॉन फोर, यही वो रैशनल नंबर है minus three upon four. Okay students, now अब इसी तरह से एक और रैशनल नंबर मैं लेता हूँ, नेगेटिव रैशनल नंबर लेता हूँ, जैसे माइनस सेवन अपॉन फाइव। तो देखिए इस बार न्यूमरेटर माइनस को अलग कर लेंगे हम, फिलहाल माइनस में है, नेगेटिव है, तो जीरो के लेफ्ट में लाई करेगा, ये तो क्लियर हो गया, क्योंकि अगर पॉजिटिव होता तो जीरो के राइट में होता, लेकिन नेगेटिव है तो जीरो के लेफ्ट में लाई करेगा। बट एक और यहाँ पे कंडीशन हमें देखनी है कि ये सेवन अपॉन फाइव है, यानी न्यूमरेटर ग्रेटर है डिनोमिनेटर से, seven is greater than denominator five. Okay so students, हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इसे मिक्स्ड फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना होगा।
Minus one whole two upon five. So student अब हम लोग देख सकते हैं कि ये किसके बीच में लाई करेगा, ये माइनस वन और इससे जस्ट पहले आने वाले इंटीजर के बीच में लाई करेगा। तो माइनस वन से जस्ट पहले कौन सा इंटीजर आता है, माइनस टू। तो ये माइनस वन और माइनस टू के बीच में लाई करेगा नंबर लाइन पे। तो इसके लिए एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और मैं आपको रिप्रेजेंट करके दिखाता हूँ कैसे रिप्रेजेंट करना है। तो नंबर लाइन ड्रॉ करते हैं। First of all we shall draw a number line, then we mark a point in the middle and label it zero. Now we move to the left side and, uh, with the, uh, some distance we mark a point and label it 1. हमने एक पॉइंट वन यहाँ पे ले लिया, uh, एक और पॉइंट हमें लेना होगा क्योंकि वन माइनस वन और माइनस टू, ये वन नहीं होगा, ये माइनस वन होगा, सॉरी, ठीक है। और एक और इतनी ही डिस्टेंस पे, जितनी जीरो से वन है उतनी ही डिस्टेंस पे एक और पॉइंट हमें यहाँ पे लेना होगा माइनस टू। तो हमारा जो ये, ये रैशनल नंबर लाई करेगा माइनस सेवन अपॉन फाइव, ये हमारा माइनस वन और माइनस टू के बीच में लाई करेगा। तो माइनस वन और माइनस टू को हमें कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है, फाइव पार्ट्स में, क्योंकि यहाँ पे डिनोमिनेटर फाइव है। तो वन टू थ्री फोर और ये फाइव हो गया, ठीक है, one two three four five, ये फाइव इक्वल पार्ट्स होने चाहिए। तो देखिए पहले पार्ट को हम बोलेंगे ये वन अपॉन फाइव, ये two upon five, then three upon five, then four upon five. तो ये जो टू अपॉन फाइव है यही हमारा रैशनल नंबर है जो हमें रिप्रेजेंट करना था, यानी minus one whole two upon five बोल सकते हैं और माइनस सेवन अपॉन फाइव भी से हम बोल सकते हैं। So students, I hope you have understood how can we represent a rational number on number line. Still you face any problem, you can ask me. Now move to the next topic, absolute value of a rational number. So student, the absolute value of a rational number is the numerical value regardless of its sign. Okay? Uh, अब हम आप लोगों को एक चीज़ क्लियरली यहाँ पे समझ लेनी है कि जो एब्सोल्यूट वैल्यू होती है उसमें इसके साइन का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। देखिए जैसे कि हमारे पास कोई नंबर x है, ठीक है, तो हमारे पास कोई नंबर x है तो इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू भी x होगी, और एब्सोल्यूट वैल्यू निकालने के लिए हम साइन जो यूज करते हैं ये साइन होता है, इसे मोड बोलते हैं, मोड x, modulus x। तो मॉड्यूलस x की वैल्यू भी हमारी कितनी होगी, x ही होगी। और माइनस एक्स का अगर मोड निकालें, एब्सोल्यूट वैल्यू फाइंड करें तो भी x ही होगी। यानी चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, हर कंडीशन में हमारी क्या वैल्यू होगी, x ही वैल्यू होगी। यानी जो रियल वैल्यू होगी हमारी यहाँ पे x होगी। यानी कि अगर हमारे पास, देखिए मॉड्यूलस जो x होता है वो किस कंडीशन में रियल वैल्यू पे वर्क करता है कि अगर मॉड्यूलस x x के इक्वल होगा, अगर x greater than और इक्वल है जीरो के, और माइनस एक्स के इक्वल होगा अगर ये रियल वैल्यू है यहाँ पे, ठीक है, माई, ये x जो है हमारा स्मॉलर देन जीरो है, ओके, सो स्टूडेंट्स यहाँ से आपको क्लियरली समझ लेना है कि अगर एब्सोल्यूट वैल्यू, आपको बस इतना समझ लेना है कि अगर एब्सोल्यूट वैल्यू की बात की जाए तो हमेशा चाहे वो नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, हमेशा उसकी जो एब्सोल्यूट वैल्यू होगी वो पॉजिटिव ही होगी। यानी समझिए अगर सेवन की एब्सोल्यूट वैल्यू आपसे कोई पूछे तो आप क्या करेंगे, मोड सेवन की वैल्यू निकालेंगे तो वो क्या होगी आपकी, सेवन होगी। और आपसे कोई पूछने लगे माइनस सेवेंटी नाइन की, तो यहाँ पे बेशक साइन माइनस है लेकिन इस साइन का इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा सेवेंटी नाइन। ओके, यानी कि माइनस वाला भी प्लस में और प्लस वाला तो प्लस में है ही। तो एब्सोल्यूट वैल्यू आप लोग फाइंड कर सकते हैं, I know. So students now the next thing is, अभी नंबर लाइन के बारे में हम बात करें तो नंबर लाइन पे हमने कुछ चीज़ें देखी, कंपैरिजन ऑफ रैशनल नंबर्स। पहली चीज़ ये नंबर लाइन पे हमने देखी कि जो हम, अ, नंबर लाइन में मिडिल में ज़ीरो था और हम अगर, अ, राइट की तरफ मूव करते थे तो हमारा जो नंबर था वो पॉजिटिव था, जो हमारे, अ, रैशनल नंबर्स होते थे वो पॉजिटिव थे, और अगर हम लेफ्ट की तरफ मूव करते थे तो हमारे जो रैशनल नंबर्स थे वो नेगेटिव थे। तो इन्हीं से हमारी कुछ, अ, चीज़ें निकल कर आती हैं यहाँ पे कि every positive rational number, every positive rational number is greater than zero. Her positive rational number zero से ग्रेटर होगा, यानी कि अगर हम लेफ्ट से राइट की तरफ नंबर लाइन पे मूव करें तो हमारी वैल्यू उस, उस रैशनल नंबर्स की वैल्यू जो है बढ़ती चली जाएगी, ग्रेटर होती चली जाएगी। यानी हमेशा हर राइट साइड वाला इन-, अ, जो रैशनल नंबर है वो लेफ्ट साइड वाले रैशनल नंबर से ग्रेटर होगा। जो राइट साइड वाला रैशनल नंबर है वो लेफ्ट साइड वाले ग्रेट, अ, रैशनल नंबर से ग्रेटर होगा हमेशा, ठीक है। तो every positive rational number is greater than zero, every negative rational number is smaller than zero, क्योंकि लेफ्ट वाले तो छोटे होते हैं, स्मॉलर होते हैं। Every positive rational number is greater than every negative rational number. Again I am telling you, her positive rational number her negative rational number से ग्रेटर होता है। And the next one is, अगर बात करें खाली नेगेटिव रैशनल नंबर्स की, अगर बात करें खाली नेगेटिव रैशनल नंबर्स की कि दोनों ही नेगेटिव रैशनल नंबर्स हों, ठीक है, जब दोनों ही, अ, नेगेटिव रैशनल नंबर्स होंगे तो उस कंडीशन में हम उनकी, अ, उनकी एब्सोल्यूट वैल्यू फाइंड करेंगे, ठीक है, उनकी एब्सोल्यूट वैल्यू फाइंड करेंगे। और जिस इन दोनों में से जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू ज़्यादा होगी, ठीक है, जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू इन दोनों रैशनल नंबर्स में से ज़्यादा होगी वो हमारा स्मॉलर रैशनल नंबर होगा। Again I am telling you, पहले अगर दोनों नेगेटिव रैशनल नंबर्स हमें दिए गए हैं, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, एक पॉजिटिव है और एक जीरो है, तो हमेशा पॉजिटिव ग्रेटर होगा। एक नेगेटिव है एक जीरो है तो हमेशा नेगेटिव ग्रेटर होगा। एक पॉजिटिव एक नेगेटिव तो हमेशा पॉजिटिव ग्रेटर होगा। लेकिन दोनों ही नेगेटिव हैं तब क्या करेंगे हम, तब हमें दोनों की एब्सोल्यूट वैल्यू फाइंड करनी है, यानी माइनस को छोड़ देना है यहाँ पे, और फिर एब्सोल्यूट वैल्यू जो हमारी होगी उसकी, उसमें जो भी ग्रेटर होगा वही स्मॉलर होगा। जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू ग्रेटर होगी वही नंबर हमारा स्मॉलर होगा।
ओके, अब मैं आपकी जो कंफ्यूजन है वो क्लियर कर, कर देता हूँ यहाँ पे। पहला एग्जांपल देख लेते हैं हम। जैसे हमारे पास एक रैशनल नंबर है सेवन अपॉन फाइव, ठीक है, और एक रैशनल नंबर है हमारा जीरो, तो ये हमारा पॉजिटिव रैशनल नंबर है और ये है जीरो, तो इनमें से कौन सा ग्रेटर होगा? तो देखिए मैंने बताया हर पॉजिटिव रैशनल नंबर जो है जीरो से ग्रेटर होता है, तो seven upon five is greater than zero. इसी तरह से एक रैशनल नंबर है हमारा माइनस थ्री अपॉन फाइव और एक रैशनल नंबर है हमारा जीरो, तो कैसे कंपेयर करें? तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ भी क्या है, यहाँ मैंने आपको बताया था कि every negative rational number is smaller than zero, तो माइनस थ्री अपॉन फाइव हमारा जीरो से छोटा होगा, स्मॉलर होगा। अब अगर एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, जैसे हमारे पास है सेवन अपॉन फाइव और एक है माइनस नाइन अपॉन फाइव, तो इन दोनों में से ग्रेटर कौन सा है? इनमें से ग्रेटर वो होगा जो पॉजिटिव होगा, तो ये तो नेगेटिव है, पॉजिटिव तो ये है, तो पॉजिटिव रैशनल नंबर ये हमारा ग्रेटर होगा। ओके क्लियर। Now अगर दोनों नेगेटिव हों, जैसे मान के चलिए माइनस थ्री अपॉन फाइव है, माइनस सेवन अपॉन फाइव है, तो इन दोनों में से कौन सा रैशनल नंबर, अ, ग्रेटर है? तो स्टूडेंट सबसे पहले मैंने क्या कहा, इनकी एब्सोल्यूट वैल्यू ले, ले, लेते हैं हम, three upon five, seven upon five, ठीक है। इसकी absolute value three upon five होगी क्योंकि माइनस को हम छोड़ देंगे, इधर भी माइनस सेवन अपॉन फाइव की absolute value seven upon five होगी, माइनस को छोड़ देंगे। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं सबसे पहले इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, इसकी इधर मल्टीप्लाई करेंगे सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। आप लोग देखते हैं कि ये नंबर हमारा ग्रेटर है, थर्टी फाइव हमारा ग्रेटर है, लेकिन मैंने बताया था कि अगर एब्सोल्यूट वैल्यू की बात हो तो जो ग्रेटर नंबर होता है वो स्मॉलर होता है। हमने तो यहाँ पे एब्सोल्यूट वैल्यू ली ना, तो एब्सोल्यूट वैल्यू की अगर बात करें तो जो हमारा ग्रेटर नंबर होगा वही हमारा स्मॉलर होगा, यानी कि ये हमारा स्मॉलर नंबर है, ये हमारा ग्रेटर नंबर है। Okay students, I hope you have understood. Still you face any problem you can ask me. Okay, now, now students to find rational numbers between two rational numbers. देखिए स्टूडेंट्स, टू रैशनल नंबर्स के बीच में भी बहुत सारे रैशनल नंबर लाई करते हैं। ओके, कितने? Infinitely many rational numbers lie between two rational numbers. ठीक है, तो अगर हम चाहें तो बहुत सारे रैशनल नंबर्स दो रैशनल नंबर के बीच में फाइंड कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल अगर हमसे पूछा गया कि खाली इतने ही रैशनल नंबर हमें फाइंड करने हैं, जैसे कि मान के चलिए हमें एक क्वेश्चन दिया टू और थ्री के बीच फोर रैशनल नंबर्स फाइंड कीजिए। टू और थ्री के बीच में फोर रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं हमें, कितने? फोर। तो हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले हम इसे रैशनल नंबर की फॉर्म में लिखेंगे टू और थ्री को। टू को हम क्या लिख सकते हैं, टू अपॉन वन, थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री अपॉन वन। ठीक है, पहली, पहला स्टेप तो हमारा ये हो गया। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा, इसे रैशनल नंबर की फॉर्म में लिखने के बाद में, पी अपॉन क्यू फॉर्म में लिखने के बाद में हम क्या करते हैं कि हमें इनके बीच में four rational number find, find करने हैं। तो जितने रैशनल नंबर फाइंड करने हैं, मान के चलिए एन रैशनल नंबर फाइंड करने हैं, तो हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एन प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे।
कंफ्यूज मत होइएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमें इन दोनों के बीच में फोर रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं तो हमें फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा। फोर फाइंड करने हैं तो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव फाइंड करने हैं तो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। इस तरह से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि जो जितने भी रैशनल नंबर इनके बीच में फाइंड करने हैं उससे एक नंबर ज़्यादा हम लेंगे, उससे इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे, न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर को, और दोनों ही रैशनल नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे। यानी कि फाइव, यहाँ पे फोर रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं तो हमें फाइव से मल्टीप्लाई करना होगा इस न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी, और सेकंड रैशनल नंबर के न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी। तो फाइव टू जा टेन एंड फाइव वन जा फाइव। यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड फाइव वन जा फाइव। ओके, now students आप लोग देख लीजिए यहाँ पे इसके बाद में हमने क्या काम किया, इसके बाद में हमें क्या करना है, ये करने के बाद कि इनके बीच में आने वाले जो रैशनल नंबर्स हैं वो हम अब लिखेंगे। नंबर लाइन पे जो आते हैं टेन अपॉन फाइव के बाद में आता है eleven upon five, then twelve upon five, then thirteen upon five, then fourteen upon five, then fifteen upon five तो है ही हमारे पास। तो इन दोनों के बीच में हमें फोर रैशनल नंबर्स फाइंड करने थे और वो फोर रैशनल नंबर्स हम फाइंड कर चुके हैं। ओके स्टूडेंट्स, इसी तरह से एक और हम एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे हमें दिया टू अपॉन थ्री और सेवन अपॉन फाइव के बीच में हमें थ्री रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं इस बार। टू अपॉन थ्री और सेवन अपॉन फाइव के बीच में हमें थ्री रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं। तो how can we find three rational numbers between two upon three and seven upon five? तो इसके लिए सबसे पहले स्टूडेंट्स हमारा जो डिनोमिनेटर है वो सेम होना चाहिए। तो डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए हम थ्री और फाइव का एलसीएम लेंगे। अब एलसीएम को हम थ्री से डिवाइड करेंगे और पहले वाले न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसी तरह से यहाँ पे भी करेंगे, यानी एलसीएम हमें इक्वल करना है। यानी एलसीएम अगर एलसीएम देखिए यहाँ पे हमारा टू अपॉन थ्री, थ्री और फाइव का एलसीएम फिफ्टीन होगा, तो हम लोग क्या करेंगे, फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे, फाइव आएगा तो फाइव को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे। ऐसे ही फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड करेंगे, थ्री आएगा तो थ्री को यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री को यहाँ पे, तो ये हो जाएगा हमारा टेन अपॉन फिफ्टीन, ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी वन अपॉन फिफ्टीन। वैसे तो थ्री रैशनल नंबर इनके बीच में आप लोग वैसे भी देख सकते हैं, यहाँ पे थ्री रैशनल नंबर फाइंड करने हैं तो वैसे भी लिख सकते हैं इलेवन अपॉन फिफ्टीन हो गया, ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन हो गया, थर्टीन अपॉन फिफ्टीन हो गया, और भी लिख सकते हैं फोर्टीन अपॉन फिफ्टीन हो गया। लेकिन अगर इससे आगे भी अगर ये दोनों मान के चलिए यहाँ पे आता टेन अपॉन फिफ्टीन और यहाँ पे आता इलेवन अपॉन फिफ्टीन, तब आप क्या करते, डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर को फोर से मल्टीप्लाई करते। Okay students, I hope you you have understood. Now representation of a rational number as decimals. देखिए डेसिमल में जैसे मान के चलिए हमें दिया two upon three upon eight, इसे डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है हमें। तो स्टूडेंट सबसे पहले तो हमें ये चीज़ देखनी है, वैसे तो जनरली हम थ्री को एट से डिवाइड करेंगे डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं, या इससे अलग भी एक और मेथड है कि हम यहाँ पे ज़ीरो बना दें इसे। तो ज़ीरो बनाने के लिए हमें देखना है कि यहाँ पे अगर एट के फैक्टर करें तो क्या फैक्टर आएंगे, two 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 three times आएगा, ठीक है, टू थ्री टाइम्स आएगा। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, थ्री अपॉन एट के टू जो है हमारा थ्री टाइम्स आएगा। इसी तरह से एट का मतलब जो एट के जो फैक्टर्स हैं वो two into two into two होंगे। इसी तरह से हमें क्या करना है कि अपने पास से अगर यहाँ पे टू के फैक्टर्स बन रहे हैं तो यहाँ पे फाइव के फैक्टर्स, तो देखिए एट के फैक्टर में टू थ्री टाइम्स आएगा तो हम लोग चाहे तो इसे एट को इस तरह से भी लिख सकते हैं two into two into two. तो देखिए यहाँ पे टू थ्री टाइम्स आया हुआ है एट के फैक्टर्स में। हमें डिनोमिनेटर जो है हमारा उसके फैक्टर्स कर लेने हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे हमें तीन बार अपने पास से ही फाइव से इसे मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो फाइव से तीन बार यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी कंपल्सन होगी कि हम इसे डिनोमिनेटर के साथ साथ में न्यूमरेटर के साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे फाइव को थ्री टाइम्स। तो यहाँ पे देखिए फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। और यहाँ पे देखिए टू फाइव जा टेन, टू फाइव जा टेन, टू फाइव जा ten, and ten into ten into ten हमारा हो जाएगा वन थाउजेंड। अब हमारा डिवाइड करना ईजी हो जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आएगा थ्री सेवेंटी फाइव, और जब वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे यहाँ पे थ्री जीरो है तो डेसी उतने ही हमें डेसिमल के बाद में जो प्लेसेस हैं उतने ही प्लेसेस छोड़ने हैं जितने जीरोज़ हमारे पास यहाँ पे हैं, तो ये हमारा हो जाएगा zero point three seven five. इसी तरह से अगर स्टूडेंट्स हमें दिया है टू अपॉन फाइव या टू अपॉन ट्वेंटी फाइव, इसे हमें डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, सबसे पहले डिनोमिनेटर को देखेंगे, फाइव कितने टाइम्स आएगा ट्वेंटी फाइव में, two times, five into five. तो हमें क्या करना होगा, टू टाइम्स टू से मल्टीप्लाई करना होगा, यानी कि अगर टू है तो फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव है तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन उतने टाइम्स ही जितने टाइम्स ये पहला नंबर आया हुआ है। अगर फाइव टू टाइम्स है तो टू भी टू टाइम्स ही होगा यहाँ पे। तो टू इंटू टू से नीचे मल्टीप्लाई किया, टू इंटू टू यानी फोर से ऊपर मल्टीप्लाई किया, तो ऊपर हो जाएगा फोर टू जा एट, और नीचे देखिए फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन, यानी हंड्रेड हो जाएगा, टेन इंटू टेन हंड्रेड हो जाएगा। तो एट अपॉन हंड्रेड को हम क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट जीरो एट, क्योंकि डेसिमल के बाद में हमारे टू प्लेसेस होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे दो जीरो हैं, तो टू प्लेसेस के लिए एक प्लेस तो हमारा एट हो गया, दूसरा हमें यहाँ पे जीरो लिखना पड़ेगा। तो zero point zero eight is the answer. Okay students, now we will start exercise number three point two. So students, question number one is draw a number line and represent the following rational numbers on it. Students, ये वाला question you will do yourself. Uh, still you face any problem can ask me, क्योंकि मैं इसे बता चुका हूँ कि किस तरह से आपको नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट करना है किसी भी रैशनल नंबर को। Okay, now question number two is the points P, Q, R, S, T, U and A, B on the number line are such that TR is equal to RS is equal to SU and AP is equal to PQ is equal to QB. Name the rational numbers represented by P, Q, R, S respectively. So students, हमें यहाँ पे जो है बताना है रैशनल नंबर्स, जैसे मान के चलिए P है, P यहाँ पे किस रैशनल नंबर के लिए है यहाँ पे, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं टू और थ्री के बीच में लाई कर रहा है पी। देखिए पी हमारा किसके बीच में लाई कर रहा है, टू और थ्री के बीच में। तो सिंपल सी बात है, टू होल तो आना ही आना है यहाँ पे। अब देखिए कितने पार्ट्स में डिवाइड है, वन टू थ्री पार्ट्स में डिवाइड है, थ्री पार्ट्स में डिवाइड है तो हमारा डिनोमिनेटर थ्री आएगा, ठीक है। नेक्स्ट कि जो हमारा पी है, देखिए वन पहले ही नंबर पे आ रहा है तो यहाँ पे आ जाएगा ये हमारा वन। तो जो हमारा ये रैशनल नंबर या तो हम बोल सकते हैं two whole one upon three या बोल सकते हैं थ्री टू जा six one seven upon three. Okay, ये तो हो गया हमारा पी। इसी तरह से क्यू की अगर बात करें तो क्यू भी हमारा टू और थ्री के बीच में लाई कर रहा है, ठीक है, और डिनोमिनेटर हमारा थ्री होगा क्योंकि थ्री इक्वल पार्ट्स हैं, और यहाँ पे क्यू जो है हमारा फर्स्ट सेकंड नंबर पे आ रहा है तो इसे लिख सकते हैं हम two whole two upon three, यानी कि एट अपॉन थ्री भी हम इसे लिख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, now अगर बात करें हम आर की, तो देखिए आर हमारा माइनस वन और माइनस टू के बीच में लाई कर रहा है, यानी कि यहाँ पे माइनस वन तो आना ही आना है। बाकी अब देखते हैं ये यहाँ पे कितने इक्वल पार्ट्स हैं, one two three, three equal parts हैं, तो हमारा डिनोमिनेटर थ्री होगा। ओके, अब देखिए आर जो हमारा इससे मतलब लेफ्ट लेफ्ट की तरफ चलते हैं तो पहले नंबर पे आर पड़ता है हमारा यहाँ पे, तो यानी यहाँ पे वन आएगा। तो अगर इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं थ्री माइनस थ्री वन जा three one four upon three, यानी कि या तो हम ये मान लें कि आर की value minus one whole one upon three है या माइनस फोर अपॉन थ्री। इसी तरह से अब एस देखते हैं तो एस भी हमारा माइनस वन और माइनस टू के बीच में लाई करता है, यानी माइनस वन हमारा यहाँ पे आएगा, और उसके बाद डिनोमिनेटर क्योंकि तीन इक्वल पार्ट्स हैं तो डिनोमिनेटर थ्री होगा। और उसके बाद हम देखते हैं कि लेफ्ट की तरफ अगर यहाँ से मूव करें तो वन टू सेकंड नंबर पे हमारा एस आता है ये, तो यहाँ पे टू लिखेंगे न्यूमरेटर में, ठीक है। तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं थ्री वन जा three two five upon three minus five upon three. Okay students, तो इस तरह से पी क्यू आर एस की हमारे पास ये वैल्यूज हैं। Now move to question number three. Now question number three is state whether the following statements are true और फॉल्स। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहली पहला जो हमारे पास है पार्ट उसमें दिया है the rational numbers, the rational number minus thirteen upon minus five lies to the right of zero on number line. तो क्या ये हमारा ट्रू है या फॉल्स है? Minus thirteen upon minus five हमारे पास है, तो students minus thirteen upon minus five दोनों नेगेटिव हैं, न्यूमरेटर भी और डिनोमिनेटर भी। तो ये हमारा जब दोनों नेगेटिव होते हैं तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाता है और ये हमारा पॉजिटिव हो जाता है, और जो पॉजिटिव नंबर है वो जीरो के राइट में लाई करता है। तो यहाँ पे भी यही चीज़ दे रखी है कि the rational number minus thirteen upon minus five lies to the right of zero, so this is true. Okay, now the next one is the rational numbers minus five upon minus seven and seven upon minus nine lie on opposite sides of zero on number line. So students, minus five upon minus seven हमारा पॉजिटिव होगा क्योंकि माइनस से माइनस कैंसिल आउट होगा, और सेवन अपॉन माइनस नाइन हमारा नेगेटिव होगा क्योंकि इसमें एक ही माइनस है। तो पॉजिटिव और नेगेटिव रैशनल नंबर्स हमेशा जीरो के अपोजिट साइड में ही लाई करते हैं। तो ये भी हमारा क्या हुआ, ये भी हमारा यहाँ पे ट्रू है। Now the third part is the rational numbers Minus seventeen upon six and eight upon minus fifteen lie on opposite sides of zero on number line. इसने कहा माइनस सेवनटीन अपॉन सिक्स और eight upon minus five fifteen दोनों ही अपोजिट साइड में लाई करेंगे। तो स्टूडेंट्स ये हमारा फॉल्स है। क्यों फॉल्स है ये हमारा? क्योंकि दोनों ही नेगेटिव रैशनल नंबर्स हैं और नेगेटिव रैशनल नंबर्स हमेशा एक ही साइड लाई करते हैं, लेफ्ट साइड में लाई करते हैं जीरो के। Okay, now question number four is which of the two rational numbers is greater in each of the following pairs. तो देखिए students, minus four upon seven और जीरो में कौन सा नंबर हमारा ग्रेटर है? तो हम देखते हैं यहाँ पे कि ज़ीरो हमारा ग्रेटर है। अब ज़ीरो हमारा ग्रेटर क्यों है? क्योंकि zero, sorry, every negative rational number is smaller than zero. हर नेगेटिव रैशनल नंबर जीरो से स्मॉलर होता है, तो जीरो हमारा यहाँ पे ग्रेटर है। अब सेकंड पार्ट में देख लेते हैं, फाइव अपॉन माइनस नाइन से थ्री अपॉन सेवन ग्रेटर है, क्योंकि every positive rational number is greater than every negative rational number, ये आप लोगों को बता चुका हूं मैं। यहाँ पे देखिए थर्ड पार्ट में minus nine upon minus five is greater. अब आप लोग कहेंगे कि ये कैसे ग्रेटर हुआ जीरो से? तो स्टूडेंट्स क्योंकि ये एक पॉजिटिव रैशनल नंबर हो जाएगा, क्योंकि माइनस से तो माइनस कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये हमारा पॉजिटिव रैशनल नंबर हो जाएगा। तो every positive rational number is greater than zero. जो रूल्स मैंने आपको बताए हैं उन्हें फिर से एक बार देखिएगा, आपको क्लियर हो जाएगा। Now the fourth part is seven upon minus five and minus twenty one upon minus twenty three. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे minus twenty one upon minus twenty three is greater. Why? क्योंकि स्टूडेंट्स ये हमारा पॉजिटिव रैशनल नंबर है और ये नेगेटिव है, क्योंकि इसमें एक ही माइनस है और ये पॉजिटिव, क्योंकि माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये तो पॉजिटिव हो जाएगा अपने आप। Okay, now question number five is fill in the boxes with the correct symbol out of greater than, smaller than और इक्वल टू। ओके, तो स्टूडेंट्स सबसे पहले हमें क्या करना होगा यहाँ पे ये साइन यूज करने के लिए, मैं फर्स्ट पार्ट कर रहा हूँ, other parts you will do yourself. आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि आप लोग क्या करेंगे, सेवन और फोर को मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे, ठीक है, और फाइव और माइनस फाइव को मल्टीप्लाई करेंगे। सॉरी, माइनस से अभी आपका कोई मतलब नहीं है, माइनस थोड़ी देर के लिए भूल जाइए, बाद में यूज करते हैं माइनस, या फिर माइनस ले लेंगे, कोई बात नहीं है। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट एंड फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ये भी नेगेटिव है, माइनस है क्योंकि यहाँ पे भी, और ये भी नेगेटिव है, दोनों नेगेटिव है। तो स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था नेगेटिव में जो हमें दिखता है, नेगेटिव में जो हमें दिखता है कि ये ग्रेटर है, जिसकी एब्सोल्यूट वैल्यू ग्रेटर दिखती है, वही नंबर हमारा स्मॉलर होता है। तो यहाँ पे ग्रेटर क्या होगा हमारा, माइनस ट्वेंटी फाइव हमारा ग्रेटर होगा। So minus five upon seven is greater than minus four upon five. So students other parts of question number five you will do yourself. Now question number six is arrange the following rational numbers in ascending order. Ascending order में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले तो हमें क्या करना होता है कि नीचे माइनस नहीं होना चाहिए। अगर नीचे माइनस लिखा भी हुआ है तो उसे ऊपर लिख लीजिए। अब जो हमारा सेकंड, सेकंड स्टेप है वो है कि हमें जितने भी डिनोमिनेटर्स हैं सबका एलसीएम फाइंड करना पड़ेगा। तो first part I am doing, second part you will do. Okay, LCM of डिनोमिनेटर्स का seven two and four seven two and four what is that that is twenty eight okay अब हम क्या करेंगे? फ़र्स्ट डिनोमिनेटर से इसे डिवाइड करेंगे एलसीएम को और फ़र्स्ट न्यूमरेटर में उसे मल्टीप्लाई कर देंगे। और सभी का जो हमारा डिनोमिनेटर हो जाएगा वो हमारा एलसीएम हो जाएगा, यानी कि 28 हो जाएगा। यानी कि पहले रैशनल नंबर का भी डिनोमिनेटर 28 हो गया, दूसरे का भी 28 हो गया और तीसरे का भी 28 हो गया। ये तो सभी का 28 हो गया, लेकिन न्यूमरेटर कैसे डिसाइड करेंगे? हम 28 को 7 से डिवाइड करेंगे, क्या आएगा? सेवन फोर जो ट्वेंटी एट और जो रिज़ल्ट आएगा उसे फ़र्स्ट न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे फ़र्स्ट के लिए। तो सेवन फोर जो ट्वेंटी एट तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये आ जाएगा minus twelve upon twenty eight. इसी तरह से ट्वेंटी एट को टू से डिवाइड करते हैं तो फोर्टीन आएगा, तो फोर्टीन थ्री जा माइनस फोर्टी टू। इसी तरह से फोर से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास? सेवन, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं कि मैं आप लोगों को बता दूँ, इसे असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है तो सबसे पहले सबसे स्मॉलर नंबर को लिखना होगा। तो स्मॉलर इनमें वही होगा जिसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी, क्योंकि सारे ही नेगेटिव हैं। तो minus four forty two upon twenty eight इसमें सबसे स्मॉलर होगा। तो सबसे पहले हम लिखेंगे minus forty two upon twenty eight को, देन उससे ग्रेटर होगा जो इससे आ, मतलब माइनस फोर्टी टू से यहाँ पे कम वैल्यू आपको दिखाई दे रही होगी minus twenty one upon twenty eight. Then जो सबसे कम दिखाई दे रही होगी हमारा सबसे ग्रेटर नंबर वही होगा, यानी minus twelve upon twenty eight. वापस जिनसे ये नंबर आए हैं वही नंबर वापस रख देंगे, तो minus twenty one upon twenty eight किससे आया था? माइनस थ्री अपॉन फोर से, तो माइनस थ्री अपॉन फोर, एक बार देखिए यहाँ पे minus three upon four and ये minus twenty one upon twenty eight किससे आया था? Sorry minus forty two upon twenty eight हमारा माइनस थ्री अपॉन टू से आया था, sorry minus three upon two से, और minus twenty one upon twenty eight जो है हमारा आया है किससे? माइनस थ्री अपॉन फोर से, और minus twelve upon twenty eight आया हमारा माइनस थ्री अपॉन सेवन से। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope everything is clear to you. Second part you will do yourself. Okay, now move to question number seven. Question number seven is arrange the following rational numbers in descending order. So students ये भी वो असेंडिंग ऑर्डर का था, डिसेंडिंग ऑर्डर का था। उसमें हमें असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले स्मॉलर लिखना है, फिर उससे ग्रेटर, फिर उससे ग्रेटर, इस तरह से लिखना है। इसमें सबसे पहले ग्रेटर नंबर लिखना है, फिर स्मॉलर की तरफ चलना है। तो seventh question you will do yourself. Okay, now question number eight, insert five rational numbers between minus three and minus two. Minus three और माइनस टू के बीच में हमें फाइव रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, माइनस थ्री को माइनस थ्री अपॉन वन लिख देंगे, माइनस टू को माइनस टू अपॉन वन लिख देंगे। उसके बाद हमारा स्टेप क्या है, फाइव रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं, तो सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को दोनों रैशनल नंबर्स के।
Then six three जा एट्टीन, ये हो जाएगा हमारा minus eighteen and six one जा सिक्स, ये हो जाएगा हमारा माइनस ट्वेल्व और सिक्स वन जा सिक्स। तो माइनस ट्वेल्व और माइनस एट्टीन के बीच में अब कौन कौन से नंबर आएंगे यहाँ पे, एक तो आएगा हमारा माइनस थर्टीन अपॉन सिक्स, एक आएगा हमारा माइनस फोर्टीन अपॉन सिक्स। हमें फाइव फाइंड करने हैं ना, तो minus thirteen upon six, minus fourteen upon six, minus fifteen upon six, minus sixteen upon six, one two three four and minus seventeen upon six, five. Okay, अब चाहे तो ये भी लिख सकते हैं, ये भी हमारा आंसर हो सकता है, और चाहे तो आप ऊपर नीचे इन्हें कैंसिल आउट कर सकते हैं, उससे आगे भी हम आंसर लिख सकते हैं। यानी कि देखिए माइनस थर्टीन अपॉन सिक्स है हमारा, तो इसमें तो हम कैंसिल आउट नहीं कर सकते। माइनस फोर्टीन अपॉन सिक्स है तो टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो टू सेवन जा फोर्टीन और टू थ्री जा सिक्स। इसे भी, इसे भी हम थ्री से कैंसिल आउट कर सकते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री टू जा सिक्स। इसे हम टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, टू एट जा सिक्सटीन, टू थ्री जा सिक्स, और इसे कैंसिल आउट नहीं कर सकते। तो ये हमारे जो हैं रैशनल नंबर्स लाई करेंगे between minus three and minus two. इससे भी अधिक, बहुत ज़्यादा रैशनल नंबर्स इनके बीच में लाई कर सकते हैं। ये तो हमने फाइव रैशनल नंबर्स हमने फाइंड किए हैं। ओके, इसी तरह से माइनस टू अपॉन थ्री और माइनस वन अपॉन थ्री के बीच में हमें फाइव रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं। तो स्टूडेंट्स हम सबसे पहले क्या करेंगे, फाइव रैशनल नंबर्स फाइंड करने सबसे पहले देखते हैं डिनोमिनेटर सेम है कि नहीं है। हाँ, डिनोमिनेटर सेम है, तो हम लोग क्या करेंगे, फाइव रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं तो हमें सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा। माइनस टू अपॉन थ्री के न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी हम सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। इसी तरह से माइनस वन अपॉन थ्री के न्यूमरेटर को भी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे और डिनोमिनेटर को भी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। Now students ये हमारा हो जाएगा twelve upon eighteen, minus twelve upon eighteen, और ये हो जाए, हो जाएगा हमारा minus six upon eighteen. Okay, तो इनके बीच में जो नंबर आते हैं वो सभी नंबर लिख लेंगे हम। देखिए माइनस ट्वेल्व, then क्या आएगा minus eleven upon eighteen, then minus ten upon eighteen, then minus nine upon eighteen, minus eight upon eighteen, minus seven upon eighteen, और उसके बाद तो माइनस सिक्स अपॉन एटीन है ये वाला नंबर। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे चाहें तो हम लोग कैंसिल आउट भी कर सकते हैं। तो कैंसिल आउट करने के बाद माइनस इलेवन अपॉन एटीन, तो ये तो कैंसिल आउट नहीं होगा किसी से भी, तो इसे एज it is लिख देंगे। माइनस टेन अपॉन एटीन है तो इसे टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, टू फाइव जो टेन, टू नाइन जो एटीन। इसी तरह से इसे नाइन से कैंसिल आउट कर सकते हैं, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन। इसे टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, माइनस टू फोर जा एट, टू नाइन जा एटीन। और इसे कैंसिल आउट नहीं कर सकते तो माइनस सेवन अपॉन, ये सॉरी ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये थोड़ा गलत हो गया, minus seven upon eighteen. Okay clear? So students I hope everything is clear. Okay, now move to question number nine. Insert five rational numbers between minus four upon five and minus two upon three. So students इसमें आपको लोगों को सबसे पहले करना क्या है, इसमें आपको डिनोमिनेटर को सेम करना होगा। डिनोमिनेटर्स को सेम करने के लिए आप इन दोनों का एलसीएम फाइंड करेंगे, फाइव और थ्री का। तो LCM of five and three is equal to fifteen. अब आप लोगों को करना क्या है, इस एलसीएम को जो है फाइव से देखिए अब दोनों का जो हमारा डिनोमिनेटर होगा वो फिफ्टीन ही होगा। अब हम इस फिफ्टीन को इस फाइव से डिवाइड करेंगे थ्री आएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व, ये माइनस ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन हो गया। और जब फिफ्टीन को हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो फाइव फाइव टू जा टेन, तो माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन हो गया। इनके बीच में हमें फाइव रैशनल नंबर्स फाइंड करने हैं, तो फाइव रैशनल नंबर फाइंड करने हैं तो किससे मल्टीप्लाई करें, सिक्स से, सिक्स से यहाँ मल्टीप्लाई, सिक्स से यहाँ पे, इसी तरह सिक्स से यहाँ पे मल्टीप्लाई, सिक्स से यहाँ पे मल्टीप्लाई, तो ये हमारा हो जाएगा minus seventy two upon ninety. इसी तरह ये हमारा हो जाएगा माइनस सिक्सटी अपॉन नाइन्टी। अब इनके बीच में हमें लिखने हैं फाइव रैशनल नंबर्स, तो कहीं से भी लिख सकते हैं हम, इनके बीच में फाइव से भी ज़्यादा रैशनल नंबर लाई करते हैं तो हम कुछ भी लिख सकते हैं। हम देखिए तो वो फाइव रैशनल नंबर्स क्या होंगे, ये हमारे हो जाएंगे minus seventy one upon ninety, ठीक है, minus seventy upon ninety, minus sixty nine upon ninety, minus sixty eight upon ninety, minus sixty seven upon ninety. अब चाहें तो हम यहाँ पे कैंसिल आउट कर सकते हैं और हमारा आंसर आ जाएगा। तो आप लोग खुद भी करके देखिएगा इसे। तो second part you will do yourself. Now move to question number ten. Express the following rational numbers as decimals. तो फर्स्ट पार्ट आप लोग देखिए three whole five upon eight है, तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं three plus five upon eight. तो देखिए ये हमारा हो जाएगा थ्री प्लस फाइव इंटू, अब देखिए एट में टू कितनी बार आएगा, एट के फैक्टर्स में टू कितनी बार आएगा, थ्री टाइम्स, तो यहाँ पे तो एट है, तो अब हमें फाइव भी थ्री टाइम्स ही लेना होगा, यानी फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव, यानी वन ट्वेंटी फाइव से डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई करेंगे, वन ट्वेंटी फाइव से न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हमारे पास आ जाएगा थ्री प्लस, अगर हम फाइव और वन ट्वेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आता है हमारे पास, फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जो टेन टू ट्वेल्व सिक्स, तो मल्टीप्लाई करने के बाद सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आया हमारे पास ये, और डिनोमिनेटर में अगर ये मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा जाएगा ये पूरा वन थाउजेंड। ओके, नाउ अब हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारे पास three plus six hundred twenty five को हम वन थाउजेंड से डिवाइड करते हैं तो हमारे पास आएगा पॉइंट सिक्स टू फाइव, और ऐड करने के बाद में हमारा हो जाएगा three point six two five. Okay students, now second, third and fourth part you will do yourself. Still you face any problem can ask me. Thank you very much.